तत्स्रिया काल मैं हाँ चंचल मनोर सिंग तुसी देख रहे हैं अमरत परसार अमरत परसार दे विश पद्दर विच फैले होए दर्शका दा बहुत-बहुत स्वागत है आज जैसे गाल करांगे के दिल्ली दी जो नवी मुख मंतरी बनी है कल शिरी मती अटीशी जी उना ने पांच नवे मंतरियां नो कल अपनी कैबनेट बिच बनाया है नवे मंतरियां नो ओथ दिती है पर हराणगी दी गाल है कि जिते एक मुसल्मान MLA नो भी बनाया गया है एक दलित नो भी बनाया गया है पर इना तेरा मंतरियां दी उन गिंती होगी है कैबनेट जो पर सिख M MLA नो मंतरी नहीं बनाया गया। ये उना दी मुनिस्ट्री विच बड़ी काट मसूस हो रही है। और एस जड़ा उना दी अंगैली नहीं ये उना ने खुद फैसला लेया है कि सिख MLA नो इगनोर कीता गया है। ये जड़ी आज जैसी कैबिनेट फार्मेशन हैं तीशी उरांदी मुक्वंतरी दी ओधे उपर चर्चा करांगे। इस तो पहले के ओस फार्मेशन विच जो काटगिंटियानल वितकरा होया। जैसी चर्चा शुरू करिये। मेरी आप जी नो बुजारश है कि तुसी जे कर होनती कंद अम्रत पर साल नो सब्सक्राइब नहीं कीता। इस नो सब्सक्राइब करो इस नो लाइक करो और इस दी बेल आइकन जानी इदी कंटी जरूर दबाओ। ता जो तो आनू साड़ी जो वीडियो है वो तुनुत मिले क्यूम्निकेशन तो आड़े तक पहुंचे और तुसी एक नवे किसम दे अनेलसी जनू निरिखन नू देख सको। इदनाल जेडा उना दी पार्टी दा सैकुलर इमज है उनू भी साठ वज्जी है और देखन वीचे आया के सिक खलकियांच सिरफ दिल्ली वीच नहीं पन्याब वीच भी एस प्रती जो नराशा देखी गी है अते कुछ अलोचना दियां खबनाभी सामने आयान। तुसी देख्या है के कल सोरभ बार्दबाज, गुपाल राए, किलास गिलोट, इमरान उसान, मुकेश, अलावत इना पांज नवे मंतरियां नो ओध दिती गी है। एक जंगी गाल है के एना ने एक मुसल्मान कैंडिडेट नुमी मिनिस्टर बनाया अते दलत नुमी आपनी कैबिनेट वीच एक चंगा रुतबा देता है। पहली वारी दा MLA बनेया और उनों उना ने कैबिनेट रेंग दा मंतरी बनाया। पर सिख कैंडिडेट कोई भी नी होन करके एक नमी सिख्खां विच निराशा पैदा हुई है। क्योंके पन्याब दे जो सिख लीडर हैं वो ये मैसूस कर दे हैं कि सिख्खां ने बड़े खुल दिले टांगनाल आम आदमी पार्टी नो दो हुजार बाई वीच खुलियां वोटां पाके बानमे सीटां देती हैं। जहनी बानमे मैले 117 विच आज तक किसी पार्टी नो इन्नी वड़ी बाउ सम्ती प्रापत नहीं होई। और इते भी देसे जरूरी है कि जड़े राजसबा दे मेंबर भी हां दिली तो ले गयां। उना नो भी जड़े पंजाब दे मेले हां उना दियां वोटां ना ली जटाया गया। जो सरदार जर्नेल सिंग एम एले हां वो पंजाब दे को कन्वीनर भी रहे हां। अते उना दी बड़ी लंबी जड़ी है मेनत करके उना ने पार्टी नू सिर्फ पंजाब बीच नी बिल किता। बलके दिली बिच भी उना ने सिख वोटा नू आम आदमी पार्टी दे हाक बिच पुगतं दा बड़ी मेनत करके काम कीता। अग्या ने स्वाले आए के ए अजया क्यूं होया। क्योंके अरविंद केजरिवाल जी नू चाहिधा सी के जादो शोन करें सी मंत्रियां दी ता उनानू किसी ना किसी त्रीके नाल एक सिख केंडिडेट नू भी मंत्री बढाना चाहिधा सी। क्योंकि होग चीफ मुनिस्टर वोमेन बन गई एस करके जड़ी वोमेन दी रिप्रेजेंटेशन दी कोई काट मैसूस नहीं हो सकती क्योंकि हाथी के पाऊं में सब का पाऊं तो यंगेस्ट वोमेन चीफ मुनिस्टर जड़ी दिली देव बढ़ें इस तो पहले शीला जी शीगे उस तो बादे कुछ दिर शुष्मा सब्राज जी रहे और वो चोड़ना जित सके उस तो उगलियां चोड़ना चोड़ना दी पार्टी बीजेपी दिहार गई सो हलांके शुष्मा सब्राज बड़ा बड़ा स्यासी बीजेपी दाचेरा सी पर दिली दे लोका ने उनानों बोटानी बाईयां नकार देता और एस सिल्सले विच अलोचना हुई है उदे विच मैं दसना चानना के मोहाली दे जोड़ी नगर निगम है उस दे डिप्टी मेयर कुलजीत सिंग बेदी उनाने इना दी सक्त अलोचना कीती है के आम आदमी पार्टी ने सिखां दी वोटां पन्जाब बीच भी लेएं दिली बीच भी लेएं और किसी सिख चेरे नो उनाने अपनी कैबनेट बीच नहीं लिया उस दक उनाने मिसाल भी दिती है उनाने कहा के जो जर्नेल सिंग वदाएकान वो पन्जाब दे को कन्वीनिर भी रहे हैं तो उनानों जरूर मंतरी बनाना चाईदा सीगा सो एस तो इमें में लगता है कि बीच जड़ों कोई भी फार्मेशन होंदी है किसी कैबनेट दी उदे बिच बिलकुल इसाब रख्या जानदा है कि काट गिंटियान नों में पूरी होना दी बनदी थां दिती जाए मुसल्मान चेरा थे ले आनदा उनाने पर क्योंके सिख चेरा उनाने इगनोर कीता है ऐसली उनानी अलुच नामी हो रही है और ये देख्या भी गया है के अर्विंद केजरिवाल ने चाए मुसल्मान चेरा लेयां दा है पर उना दा मुसल्माना प्रती जो रवईया है वो तकरीबन बीजी भी इनाल मिलदा गिलदा है इननी लंबी चड़ी दिल्ली वीच एजिटेशन चली मुसल्म इस्तरियां दी एक साल तो उते लंमा उना दा तरना रहा तां कदी भी केजरिवाल ने उना दे तरने ते जान दी लोड नहीं मसूस किती फिर जिस वेले मुसल्माना दे बुरुद दिली वीच राइट्स होए तां ओस समय भी केजरिवाल ने चुपी ठान रखी तो एस तो इमें लगदा है कि जिमें बीजेपी मुसल्माना प्रती एक पकपाती रख दिये बेहेवियर उना प्रती पकपाती तरीके नाल चल दिये उसी तरह अर्विंद केजरिवाल भी विल्कुल निर्पक्ख मनियार्टीज बारे नहीं हान तो एस सोच विचों ही हो सकता है उना ने जड़ा सिख चेरा इगनोर कीता है और जड़ा पार्टी फंड जड़ा है उना नो सब तो बाद पन्याब बिचों कठा होंदा और ओ सारा फंड उना ने अपनी पार्टी दी नैशनल लेवल के जो त्रकी लेई उस दे विकास गोवादिया लेक्षिना चलाया गुजरात विच लाया एंपी यांदी लाया है एंपी विच भी उनाने काफी कोशिस किती है कि उनानों कोई सीट मिल जाए अते होन जिवें हर्याने मिच भी चाल रहा है तो पंजाबतों जड़े सिख मंत्री और सिख हैं मेले सिख लीडर उसारे हर्याने मिच आम आदमी पार्टी दी समर्थन विच कम कर रहें परश्यार कर रहें के उथों कुछ ना कुछ सीटां मिल सकन पर इमें लगदा के जिमें केजरीवाल जी ने स्टेटमेंट दिती है के ओ जड़ी है जड़ी सरकार बनेंगी ओदे विच उना दा वड़ रोल होएगा फा किंग में किंग दा रोल प्ले करनेंगे किंग मेकर के में ओणगे को उन्होंनों उमीद है भी कुछ सीटां आ जान गियां और किसी भी पार्टी दी हर्याने मिच मजारिटी नहीं आएगी इसलिए जिसने भी सरकार बनानी होएगी ओ आम आदमी पार्टी दिये समर्थन नाली बना सकेगा पर पता नहीं अजया होंदा है के नहीं होंदा क्योंके एस वेले जड़ी कांग्रस दे हाक बिच हवा है ओतां उचियां बलंदिया नू छोरी है ते उमीद किती जारी है के कांग्रस अपने बवबल बूते ते ही अपनी सरकार बना लेगी चलो एता होन चोना तो बाद रिजल्ट निकलन वाले दिन नहीं पता लगेगा तो एस चर्चा नू समाप्त कर दियां और मेरी आप जी नू गुजारश है के एस वीडियो नू तुसी वाद तो वाद आपने सबंदिया नाल मित्रा नाल सांजी करो अते ए जो इंड़ेंड सोच वाली पतर कारता है ओस दी इक बनगी अपने जानकारा तक भी फुजदी करो एस चर्चा नू वे थे समाप्त कर दियां तनवाद सस्रिया का